शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। आज 14 अप्रैल 2024 के अव्यक्त महावाक्य हैं, जिनकी ओरिजिनल डेट है 15 मार्च 1999। कर्मातीत अवस्था तक पहुंचने के लिए कंट्रोलिंग पावर को बढ़ाओ, स्वराज्य अधिकारी बनो। आज बाप दादा अपने परमात्म राज दुलारे विशेष आत्माओं को देख रहे हैं। एक एक बच्चा परमात्म राज दुलारा है। ये राज दुलार, परमात्म प्यार कोटों में कोई आत्माओं को प्राप्त होता है। राज दुलारे अर्थात राजा, स्वराज्य अधिकारी। हर एक अपने आप को चेक करे, मैं स्वराज्य अधिकारी हूँ। वर्तमान समय में भी राजे और भविष्य में भी डबल राज अधिकारी। बाप दादा ने बच्चों को देखा, बच्चों की जो कंट्रोलिंग पावर है, रूलिंग पावर है, वो कहाँ तक आई है। स्वराज्य अधिकारी कितना बने हैं, अखंड राज्य अधिकारी बने हैं या राज्य बीच-बीच में खंडित होता है। क्या देखा होगा? बाप दादा ने देखा अभी तक भी बच्चों के बीच-बीच में जो पुराने संस्कार हैं, व्यर्थ देखना, सुनना, बोलना, व्यर्थ करना, ये बीच-बीच में इमर्ज हो जाते हैं, जिससे राज्य अधिकार खंडित हो जाता है। बाबा पूछते हैं बच्चों से, ये पुराने संस्कार भी कब तक? बाप दादा साथ है और कंबाइंड है, इस स्वरूप से मायाजीत बनो। माया से घबराओ मत, ये माया की चाल है। माया भिन्न-भिन्न रूप में आती रहेगी, आपका पेपर लेती रहेगी, लेकिन आप कल्प कल्प की विजयी आत्मा है। माया से घबराओ मत, डरो मत, स्वराज्य अधिकारी बनो। चेक करो अपने मन को, जब चाहें, जहां चाहें, जितनी देर चाहें एकाग्र कर सकते हैं। अब इसकी बहुत आवश्यकता है। कर्मातीत अवस्था तक पहुंचना है तो ये अभ्यास करो। स्टॉप कहा तो स्टॉप हो जाए। अभी भी कहा परम धाम तो परम धाम में एकाग्र हो जाए। अब ये भी कहा स्वयं के स्वरूप पर एकाग्र हो जाओ तो वहाँ स्वस्वरूप में एकाग्र हो जाएं। ऐसे बार-बार अपने मन को आदेश देते रहें। याद की शक्तिशाली अवस्था से विजयी आत्मा बने। समथिंग समटाइम ये शब्द सदा के लिए समाप्त करो। बाप दादा बच्चों का चार्ट देख रहे थे कि स्वराज्य भी कितना है।
जैसे ब्रह्मा बाप ने रोज दरबार लगाई, ऐसे आप भी स्वराज्य अधिकारी बनने के लिए रोज इसकी दरबार लगाओ। अपने मन के ऊपर पूरा प्रयोग करो। कंट्रोलिंग पावर कहाँ तक है? समय, संकल्प, संस्कार सबके ऊपर पूर्ण कंट्रोल। तीन मास का बाप दादा चार्ट देखेंगे कि जब भी किसी की कोई कमी कमजोरी देखते हो तो उसको फैलाओ मत, शुभ भावना से एक दो को ठीक करने में मददगार बनो। जब ऐसा पुरुषार्थ करेंगे तो कर्मातीत अवस्था हो जाएगी। सुनते हैं बाप दादा के अव्यक्त महावाक्य, अव्यक्त स्थिति में रहकर सुनेंगे पूरी एकाग्रता के साथ, मुख्य मुख्य बातों को नोट करेंगे और अपना चार्ट चेक करेंगे। मुरली का सार है, कर्मातीत अवस्था तक पहुंचने के लिए कंट्रोलिंग पावर को बढ़ाओ, स्वराज्य अधिकारी बनो। कर्मातीत अवस्था तक पहुंचने के लिए कंट्रोलिंग पावर को बढ़ाओ, स्वराज्य अधिकारी बनो। आज बाप दादा चारों ओर के राज दुलारे परमात्म प्यारे बच्चों को देख रहे हैं। अनुभव करेंगे अपने आप को, मैं परमात्म राज दुलारा परमात्म प्यारा हूँ। ये परमात्म दुलार परमात्म प्यार बहुत थोड़े बच्चों को प्राप्त होता है। बहुत थोड़े ऐसे भाग्य के अधिकारी बनते हैं। ऐसे भाग्यवान बच्चों को देख बाप दादा भी हर्षित होते हैं। राज दुलारे अर्थात राजा बच्चे, राज दुलारे अर्थात राजा बच्चे, तो अपने को राजा समझते हो। नाम ही राजयोगी, तो राजयोगी अर्थात राजा बच्चे। वर्तमान समय भी राजे हो, भविष्य में भी राजे हो। अपना डबल राज्य पद अनुभव करते हो ना। अपने आप को देखो, मैं राजा हूँ, स्वराज्य अधिकारी हूँ। हर एक राज्य कारोबारी आपके ऑर्डर में कार्य कर रहे हैं। राजा की विशेषता क्या होती है जानते हो ना? रूलिंग पावर, कंट्रोलिंग पावर, दोनों पावर आपके पास हैं। रूलिंग पावर, कंट्रोलिंग पावर दोनों आपके पास हैं। अपने आप से पूछो, राज्य कारोबारी सदा कंट्रोल में चल रहे हैं। बाप दादा आज बच्चों की कंट्रोलिंग पावर और रूलिंग पावर चेक कर रहे थे, तो बताओ क्या देखा होगा?
हर एक जानते हैं ना, बाप दादा ने देखा, क्या देखा? रिजल्ट सुनने के लिए तैयार हो जाएंगे। बाबा ने हम सबको देखा, अभी अखंड राज्य अधिकार सभी का नहीं है। अखंड बीच बीच में खंडित होता है। क्यों? सदा स्वराज्य के बदले पर राज्य भी खंडित कर देता है। पर राज्य की निशानी ये कर्म इंद्रियां पराधीन हो जाती हैं। माया के राज्य का प्रभाव अर्थात पराधीन बनाना। वर्तमान समय मिनॉरिटी तो ठीक है, लेकिन मेजॉरिटी माया के वर्तमान समय के विशेष प्रभाव में आ जाते हैं। थोड़े बच्चे तो ठीक हैं, लेकिन अधिकतर बच्चे ऐसे हैं जो माया के प्रभाव में आ जाते हैं। जो आदि अनादि संस्कार हैं उसके बीच बीच में मध्य के अर्थात द्वापर से अभी अंत तक के संस्कार के प्रभाव में आ जाते हैं। स्वयं के संस्कार ही स्वराज्य को खंडित कर देते हैं। उसमें भी विशेष संस्कार जो राज्य को खंडित करते हैं वो है व्यर्थ सोचना, व्यर्थ समय गंवाना और व्यर्थ बोलचाल में आना, चाहे सुनना चाहे सुनाना। व्यर्थ सोचना, व्यर्थ समय गंवाना, व्यर्थ बोलचाल में आना, चाहे सुनना चाहे सुनाना। एक तरफ व्यर्थ के संस्कार और दूसरी तरफ अलबेलेपन के संस्कार। कौन से संस्कार हैं? एक तरफ व्यर्थ के और दूसरी तरफ अलबेलेपन के। भिन्न भिन्न रॉयल रूप में स्वराज्य को खंडित कर देते हैं। कई बच्चे कहते हैं समय समीप आ रहा है, लेकिन जो संस्कार शुरू में इमर्ज नहीं थे वो अभी कहाँ कहाँ इमर्ज हो रहे हैं। जो शुरू में नहीं थे अभी कहीं कहीं इमर्ज हो रहे हैं। वायुमंडल में संस्कार इमर्ज हो रहे हैं। कारण क्या है? ये माया के वार का एक साधन है। ये माया के वार का एक साधन है। माया इसी से अपना बनाकर परमात्म मार्ग में दिल शिकस्त बना देती है। सोचते हैं अभी तक ऐसे ही है तो पता नहीं समानता की सफलता मिलेगी या नहीं। कोई ना कोई बात में जहां कमजोरी होगी उसी कमजोरी के रूप में माया दिल शिकस्त बनाने की कोशिश करती है। अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे माया कौन से रास्ते से आती है। जो हमारी कमजोरी है उसी रूप से माया आती है, अपना बनाने की कोशिश करती है। बहुत अच्छा चलते चलते कोई ना कोई बात में माया संस्कार पर अटैक कर देती है। पुराने संस्कार इमर्ज करने का रूप रखकर दिल शिकस्त करने की कोशिश करती है। लास्ट में सब संस्कार समाप्त होने हैं, इसलिए कभी-कभी रहे हुए संस्कार इमर्ज हो जाते हैं। बाप दादा आप भाग्यवान बच्चों को इशारा दे रहे हैं।
कौन सा इशारा मिल रहा है? घबराओ नहीं, माया की चाल को समझ जाओ। घबराओ नहीं, माया की चाल को समझ जाओ। आलस्य और व्यर्थ इसमें नेगेटिव भी आ जाता है। इन दोनों बातों पर विशेष अटेंशन रखो। आलस्य और व्यर्थ, इन दो बातों पर अटेंशन रखो। समझ जाओ, ये माया का वर्तमान समय वार करने का साधन है। बाप के साथ का अनुभव, कंबाइंड रूप का अनुभव इमर्ज करो। खूब प्रैक्टिस करो इसकी। बाबा साथ है, बाबा कंबाइंड है। नहीं तो ऐसे नहीं कि बाप तो है ही मेरा, साथ है ही। साथ का प्रैक्टिकल अनुभव इमर्ज हो। वो ये माया का वार वार नहीं लगेगा, माया हार खा लेगी। ये माया की हार है, वार नहीं। सिर्फ घबराओ मत, क्या हो गया, क्या हो गया, हिम्मत रखो। बाप के साथ को स्मृति में रखो, बाबा साथ है ये स्मृति में रखो। चेक करो बाप का साथ है, साथ का अनुभव मर्ज रूप में या इमर्ज रूप में। बाबा साथ है, ये अनुभूति मर्ज रूप में है या इमर्ज रूप में। नॉलेज है कि बाबा साथ है, नॉलेज के साथ साथ बाप की पावर क्या है, बाबा की पावर क्या है, आलमाइटी अथॉरिटी है, तो सर्व शक्तियों की पावर इमर्ज रूप में अनुभव करो। इसको कहा जाता बाप के साथ का अनुभव होना। अलबेले नहीं बन जाओ, बाप के सिवाय और है ही कौन, बाप ही तो है। जब बाप ही है तो वो पावर है, बाप ही है, सब कुछ बाप है, तो क्या वो पावर है? जैसे दुनिया वालों को कहते हो अगर परमात्मा व्यापक है तो परमात्म गुण अनुभव होने चाहिए, दिखाई देने चाहिए। तो बाप दादा भी आपको पूछते हैं, अगर बाप साथ है, कंबाइंड है, तो वो पावर हर कर्म में अनुभव होती है, दूसरों को भी अनुभव होती है। क्या समझते हो डबल फॉरेनर्स, क्या समझते हो पावर है, सदा है? पहले क्वेश्चन में तो सब हाँ कर देते हैं, जब दूसरा क्वेश्चन आता है सदा है, तो सोच में पड़ जाते हो। तो अखंड तो नहीं हुआ ना। आप चैलेंज क्या करते हो? अखंड राज्य स्थापन कर रहे हो या खंडित राज्य स्थापन कर रहे हो? अखंड राज्य स्थापन कर रहे हो या खंडित राज्य स्थापन कर रहे हो? क्या कर रहे हो? अखंड है ना? टीचर्स बोलो अखंड है, तो अभी चेक करो, अखंड स्वराज्य है। राज्य अर्थात प्रारब्ध सदा का लेना है या बीच बीच में कट हो जाए तो कोई हर्जा नहीं, ऐसा चाहते हो? लेने में तो सदा चाहिए और पुरुषार्थ में कभी कभी चलता है ऐसे।
फॉरेनर्स कहा था ना, अपने जीवन की डिक्शनरी से समटाइम और समथिंग ये शब्द निकाल दो। कभी-कभी बाबा ने कहा, कभी-कभी ये शब्द निकाल दो किसी किसी समय। अभी टाइम खत्म हुआ, सम टाइम खत्म हुआ, जयंती बोलो, रिजल्ट देंगी ना। जयंती दीदी उनसे बाबा पूछ रहे हैं, आप बताओ आप इसका रिजल्ट देंगे ना। तो सम टाइम खत्म हुआ, जो समझते हैं सम टाइम शब्द सदा के लिए समाप्त हो गया, वो हाथ उठाओ। खत्म हो गया या खत्म होगा? लंबा हो हाथ उठाओ। वतन की टीवी में तो आपके हाथ आ गए, यहाँ की टीवी में सबके नहीं आते। ये कलयुगी टीवी है ना, वहाँ जादू की टीवी है, इसलिए आ जाता। बहुत अच्छा, फिर भी बहुतों ने उठाया, उनको सदाकाल की मुबारक। अच्छा, वही भारतवासी जिनका प्रैक्टिकल सदाकाल स्वराज्य है, सर्व कर्म इंद्रियां ला और ऑर्डर में है, वो हाथ उठाओ। जिनका स्वराज्य है मतलब कर्म इंद्रियों पर पूर्ण रूपेण राज्य है, कर्म इंद्रियां ला और ऑर्डर में है, वो हाथ उठाओ। पक्का हाथ उठाना, कच्चा नहीं। सदा शब्द याद रखना। सभा में हाथ उठाया, सभी ने उठाया, फिर बाप दादा को बातें बहुत मीठी मीठी सुनाते हैं। कहते बाबा आप तो जानते हो ना, कभी कभी माया आ जाती है, तो अपने हाथ की लाज रखना। अच्छा है, फिर भी हिम्मत रखी है तो हिम्मत नहीं हारना। हिम्मत पर बाप दादा की मदद है ही है। हिम्मत रखने पर बाप दादा की मदद है ही है। आज बाप दादा ने देखा वर्तमान समय के अनुसार अपने ऊपर, हर कर्म इंद्री के ऊपर, अर्थात स्वयं की स्वयं प्रति जो कंट्रोलिंग पावर होनी चाहिए वो कम है, वो और ज़्यादा चाहिए। स्वयं पर जो कंट्रोलिंग पावर होनी चाहिए वो अभी और ज़्यादा चाहिए। बाप दादा बच्चों की रूह रूहान सुनकर मुस्कुरा रहे थे। बच्चे कहते हैं पावरफुल याद के चार घंटे होते नहीं हैं। बाप दादा ने आठ घंटे से चार घंटा किया। बच्चे कहते दो घंटा ठीक है, तो बताओ कंट्रोलिंग पावर हुई? अभी से अगर ये अभ्यास नहीं होगा तो समय पर पास विद ऑनर राज्य अधिकारी कैसे बनेंगे? अगर अभी से अभ्यास नहीं होगा पावरफुल याद का, तो बाबा ने कहा फिर राज्य अधिकारी कैसे बनेंगे? बनना तो है ना। बच्चे हंसते हैं। आज बाप दादा ने बच्चों की बातें सुनी। बाप दादा को हंसाते भी हैं। कहते ट्रैफिक कंट्रोल तीन मिनट नहीं होता, शरीर का कंट्रोल हो जाता है, खड़े हो जाते हैं। नाम है मन के कंट्रोल का। ये मन का कंट्रोल कभी होता है और कभी नहीं होता।
बीच बीच में ट्रैफिक कंट्रोल करते हैं ना, सात बजे, साढ़े दस बजे, बारह बजे, साढ़े पाँच, साढ़े सात, रात्रि साढ़े नौ, सब कारोबार छोड़कर हम विश्व ग्लोब पर बैठकर सारे संसार को शांति की सकाश देते हैं, मन को बाबा पर एकाग्र करते हैं। तो उसका रिजल्ट बच्चे बता रहे हैं कि कभी-कभी ये ट्रैफिक कंट्रोल में मन टिक जाता है, कभी-कभी केवल शरीर तो टिका होता है लेकिन मन कहीं और होता है। खड़े हो जाते हैं, नाम है मन के कंट्रोल का, लेकिन मन का कंट्रोल कभी होता कभी नहीं भी होता। कारण क्या है? कंट्रोलिंग पावर की कमी। इसे अभी और बढ़ाओ। किसको बढ़ाना है? कंट्रोलिंग पावर को। ऑर्डर करो, जैसे हाथ को ऊपर उठाना चाहो उठा लेते हो ना, क्रैक नहीं है तो उठा लेते हो। ऐसे मन, ये सूक्ष्म शक्ति कंट्रोल में आनी है, लाना ही है। ऑर्डर करो स्टॉप, मन को ऑर्डर किया स्टॉप तो स्टॉप हो जाए। सेवा का सोचो सेवा में लग जाए। परम धाम का सोचो तो परम धाम में चला जाए। सूक्ष्म वतन में चलो तो एक सेकंड में सूक्ष्म वतन चला जाए। जो सोचो वह ऑर्डर में हो। अब इस शक्ति को बढ़ाओ। छोटे-छोटे संस्कारों में, युद्ध में समय नहीं गवाओ। अंडरलाइन कर लेंगे और इसको बीच-बीच में करेंगे। एक सेकंड में जब आदेश दिया परम धाम तो वहां पर बाबा पर एकाग्र हो जाए। एक सेकंड में सूक्ष्म वतन कहा तो वहां टिक जाए। इस अभ्यास को बढ़ाओ, ऑर्डर करो, छोटे-छोटे संस्कारों में, युद्ध में समय नहीं गवाओ। आज इस संस्कार को भगाया, कल उसको भगाया। कंट्रोलिंग पावर धारण करो तो अलग-अलग संस्कार पर टाइम नहीं लगाना पड़ेगा। कंट्रोलिंग पावर लाओ तो अलग-अलग संस्कारों पर टाइम नहीं लगाना पड़ेगा। नहीं सोचना, नहीं करना, नहीं बोलना, स्टॉप। आदेश दिया नहीं सोचना, स्टॉप हो जाए। नहीं करना, स्टॉप हो जाए। तो स्टॉप कहा तो स्टॉप। यह है कर्मातीत अवस्था तक पहुंचने की विधि। तो कर्मातीत बनना है ना, बाप दादा कहते आपको ही बनना है और कोई नहीं आएंगे, आपको ही बनना है। आपके ही, आपको ही साथ में ले जाएंगे, लेकिन कर्मातीत को ही तो लेके जाएंगे। साथ चलेंगे या पीछे पीछे आएंगे? साथ चलेंगे, ये तो बहुत अच्छा बोला। साथ चलेंगे, हिसाब किताब चुकतू करेंगे, इसमें हाँ जी नहीं बोला। कर्मातीत बन के साथ चलेंगे ना। साथ चलना अर्थात साथी बनकर चलना। जोड़ी तो अच्छी चाहिए या लंबी और छोटी, समान चाहिए ना। तो कर्मातीत बनना ही है, तो क्या करेंगे? अभी अपना राज्य अच्छी तरह से संभालो, रोज अपनी दरबार लगाओ।
रोज अपनी दरबार लगाओ, राज्य अधिकारी हो ना तो अपनी दरबार लगाओ। कर्मचारियों से हालचाल पूछो, चेक करो, ऑर्डर में है। ब्रह्मा बाप ने रोज दरबार लगाई, कॉपी है ना, हम सबने देखी है ना वो कॉपी जिसमें बाबा ने दरबार कैसे लगाते थे, मन से वो बात करते हैं। बाबा के हाथ से लिखी हुई वो डायरी बहुत ही अच्छी है जिसमें बाबा कहते हैं, हे मन मंत्री, जो तुझे आदेश दिया तूने पालन किया या नहीं, कहाँ कहाँ भटकते रहे, अच्छा भटक के आए तो तुम्हें क्या मिला। ऐसे बाबा की बड़ी सुंदर वार्तालाप है। तो बाबा ने कहा वो कॉपी है ना, इनको दिखाना, बताना भी और दिखाना भी। ब्रह्मा बाप ने भी मेहनत की, रोज दरबार लगाई, तब कर्मातीत बने। तो अभी कितना टाइम चाहिए या एवरेडी हो, इस अवस्था से सेवा भी फास्ट हो जाएगी। जब आपकी अवस्था अच्छी होगी तो सेवा भी फास्ट हो जाएगी। क्यों? एक ही समय पर मनसा शक्तिशाली, वाचा शक्तिशाली, संबंध संपर्क में चाल और चेहरा शक्तिशाली, मनसा शक्तिशाली, वाचा शक्तिशाली, संबंध संपर्क में चाल और चेहरा शक्तिशाली, एक ही समय पर तीनों सेवा बहुत फास्ट रिजल्ट निकालेगी। ऐसे नहीं समझो कि साधना में सेवा कम होगी, नहीं, सफलता सहज अनुभव होगी। और सभी जो भी सेवा के निमित्त हैं, अगर संगठित रूप में ऐसी स्टेज बनाते हैं तो मेहनत कम, सफलता ज़्यादा होगी। इससे मेहनत कम, सफलता ज़्यादा होगी। तो विशेष अटेंशन, कंट्रोलिंग पावर को बढ़ाओ। संकल्प, समय और संस्कार सब पर कंट्रोल हो। बहुत बार बाप दादा ने कहा, आप सब राजे हो, जब चाहो, जैसे चाहो, जहां चाहो, जितना समय चाहो, ऐसे मन बुद्धि ला और ऑर्डर में हो। आप कहो नहीं करना, फिर भी हो रहा है, कर रहे हैं, तो ये ला और ऑर्डर नहीं है। तो स्वराज्य अधिकारी अपने राज्य को सदा प्रत्यक्ष रूप में लाओ। लाना है ना, ला भी रहे हैं, लेकिन बाप दादा ने कहा ना, सदा शब्द ऐड करो। बाप दादा ब्लास्ट में आएंगे। अब एक टर्न है, एक टर्न में रिजल्ट पूछेंगे। पंद्रह दिन होते हैं ना, तो पंद्रह दिन में कुछ तो दिखाएंगे या नहीं? टीचर्स बोलो, पंद्रह दिन में रिजल्ट क्या होगी? मधुबन वाले पंद्रह दिन में रिजल्ट दिखाएंगे? अभी कहो हाँ जी, हाँ या ना, हाथ उठाओ। पंद्रह दिन में रिजल्ट दिखाएंगे? बाबा ने कहा सबको हाथ उठाओ, सबने हाथ उठाया। अपने हाथ की अब लाज रखना, जो समझते कोशिश करेंगे, ऐसे कोशिश वाले हाथ उठाओ। ज्ञान सरोवर शांतिवन वाले उठो।
बाप दादा ने मधुबन ज्ञान सरोवर शांतिवन के मुख्य निमित्त भाई बहनों को सामने बुलाया। बाप दादा ने आप सबका साक्षात्कार कराने के लिए बुलाया है। आप लोगों को देखकर सब खुश होते हैं। अब बाप दादा चाहते हैं, क्या चाहते हैं वो बता रहे हैं। चाहे पांडव भवन, चाहे शांतिवन, चाहे ज्ञान सरोवर, चाहे हॉस्पिटल, चार धाम तो हैं, पांचवा छोटा है, चारों में ही बाप दादा की एक आश है। बाप दादा तीन मास के लिए चारों धाम में अखंड, निर्विघ्न, अटल स्वराज्य अधिकारी राजाओं के रिजल्ट देखना चाहते हैं। चार धाम में अखंड, निर्विघ्न, अटल स्वराज्य अधिकारी राजाओं का रिजल्ट देखना चाहते हैं। तीन मास यहाँ वहां से कोई भी और बातें नहीं सुनने में आई। तीन मास यहाँ वहां से कुछ भी और सुनने में नहीं आए। सब स्वराज्य अधिकारी नंबर वन। क्या तीन मास के ऐसे रिजल्ट हो सकती है? निर्वैर भाई जी से पूछा, पांडवों की तरफ से आप हो, हो सकता है। दादी तो है, लेकिन साथ में जो सामने बैठे हैं सब है ना, हो सकता है। दादी ने कहा, दादी कहती हो सकता है। जो पांडव भवन वाले बैठे हैं वो हाथ उठाओ, वो बताएं, हो सकता है। अच्छा, मानो कोई कमजोर है, उसका कुछ हो जाता है, आप क्या करेंगे? मान लो किसी की कोई कमजोरी है तो आप क्या करेंगे? आप समझते हो कि साथ वालों को भी साथ देते हुए रिजल्ट निकालेंगे, इतनी हिम्मत रखते हो? हो सकता है, या सिर्फ अपनी हिम्मत है? दूसरे की बात को भी समा सकते हो ना, उसकी गलती समा सकते हो। वायुमंडल में फैलाओ नहीं, समा दो। इतना कर सकते हो ना, किसी की कोई कमी कमजोरी है, फैलाओ नहीं, बाबा ने कहा समा सकते हो ना, जोर से बोलो हाँ जी, मुबारक हो। तीन मास के बाद रिपोर्ट देखेंगे। किसी भी स्थान से कोई भी रिपोर्ट नहीं निकलनी चाहिए। एक दो को वाइब्रेशन देकर समा देना और प्यार से वाइब्रेशन देना। किसी की भी कमी कमजोरी को शुभ वाइब्रेशन देना, समा लेना, फैलाना नहीं, झगड़ा ना हो। ऐसे डबल विदेशी भी रिजल्ट देंगे ना, सभी को बनना है ना। डबल विदेशी जो समझते हैं अपने सेंटर पर साथियों के साथ तीन मास के रिजल्ट निकालेंगे, वो हाथ उठाओ। जो समझते कोशिश करेंगे, कह नहीं सकते, वह कोई है तो हाथ उठा लो। साफ दिल है और साफ दिल वालों को मदद मिलती है। जो सच्ची साफ दिल वाले हैं उनको मदद मिलती है। अच्छा, फिर बाप दादा ने सभी जोन के भाई बहनों से भी हाथ उठवाए और अपने स्थान पर खड़ा किया। पहले महाराष्ट्र, दिल्ली, कर्नाटक के भाई बहनों को खड़ा किया, वायदा कराया, फिर यूपी वालों को सेवा की मुबारक दी। अच्छा, चारों ओर के सर्व स्वराज्य अधिकारी आत्माओं को, सदा अखंड राज्य के पात्र आत्माओं को, सदा बाप के समान कर्मातीत स्थिति में पहुँचने वाले, बाबा को फॉलो करने वाले तीव्र पुरुषार्थी आत्माओं को, सदा एक दो को शुभ भावना, शुभकामना का सहयोग देने वाले शुभ चिंतक बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। बहुत ही स्पेशल वरदान, पूरा ही लिखेंगे वरदान और उसको कई बार दोहराएंगे भी सही। विघ्नकारी आत्मा को शिक्षक समझ उनसे पाठ पढ़ने वाले अनुभवी मूर्त भव। विघ्नकारी आत्मा को शिक्षक समझ उनसे पाठ पढ़ने वाले अनुभवी मूर्त भव। जो आत्माएं विघ्न डालने के निमित्त बनती हैं उन्हें विघ्नकारी आत्मा नहीं देखो, उनको सदा पाठ पढ़ाने वाली, आगे बढ़ाने वाली निमित्त आत्मा समझो। क्या समझेंगे? देखकर सोचते हैं ना कि ये विघ्न डालने वाले हैं, ये प्रॉब्लम क्रिएट करने वाले आदि आदि। उसके स्थान पर क्या अनुभव करेंगे? ये पाठ पढ़ाने वाली आत्मा, आगे बढ़ाने वाली निमित्त आत्मा है, अनुभवी बनाने वाले शिक्षक समझो। जब कहते हो निंदा करने वाले मित्र हैं तो विघ्नों को पास करा के अनुभवी बनाने वाले शिक्षक हुए। इसलिए विघ्नकारी आत्मा को उस दृष्टि से देखने की बजाय सदा के लिए विघ्नों से पार कराने के निमित्त, अचल बनाने के निमित्त समझो। इससे और ही अनुभव की अथॉरिटी बढ़ती जाएगी। जब ये चिंतन करेंगे कि हमें आगे बढ़ाने वाले हैं, पाठ सिखाने वाले हैं, निमित्त है ये आत्माएं, विघ्नकारी आत्मा को उस दृष्टि से देखने की बजाय सदा के लिए विघ्नों से पार कराने के निमित्त, अचल बनाने के निमित्त समझो। इससे और ही अनुभव की अथॉरिटी बढ़ती जाएगी। स्लोगन है, कंप्लेंट के फाइल खत्म कर फाइन और रिफाइन बनो। जो भी कंप्लेंट है उनके फाइल खत्म करो, कोई भी कंप्लेन नहीं, शिकवे शिकायतें नहीं, फाइन बनो और रिफाइन बनो। आज हम सब ये अभ्यास करेंगे। मैं परमात्म राज दुलारा स्वराज्य अधिकारी आत्मा हूँ।
ओम शांति। अक्सर देखा गया है, जब शुरू शुरू में बाबा का बनते हैं तो सब कुछ अच्छा लगता है, लेकिन फिर धीरे धीरे कईयों की वह पहले वाली अवस्था नहीं रहती। बाबा ने ऐसे पांच कारण बताए जिनसे स्थिति बिगड़ जाती है। आज का ज्ञान मोती बहुत विशेष है। इसे सुनने के लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।